हेलो दोस्तों, मेरा नाम Chandra Shekher है और आज के इस वीडियो में मैं आपके एक सवाल का आंसर देने की कोशिश करूंगा। ये सवाल होता है कि क्या मैं एक शेंगन जोन कंट्री से दूसरी शेंगन जोन कंट्री में मूव कर सकता हूं। मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप इस वीडियो को एंड तक देखना, क्योंकि हम बात करने वाले हैं कि क्या ये पॉसिबल है एक शेंगन जोन कंट्री से दूसरी शेंगन जोन कंट्री में मूव होना। अगर ये पॉसिबल है तो प्रोसेस क्या है, कितना टाइम आपको वेट करना पड़ेगा, और हम ये भी बात करेंगे कि क्या आप पीआर मिलने के बाद एक शेंगन जोन कंट्री से दूसरी शेंगन जोन कंट्री में मूव कर सकते हैं। इससे पहले कि हम आगे बढ़े, मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, क्योंकि मेरा पर्पस है आपको 100% जेन्युइन इन्फॉर्मेशन देना। इनफैक्ट मैं पूरे यूरोप में ट्रैवल कर चुका हूं और हमारे बहुत सारे क्लाइंट्स हैं, उनके एक्सपीरियंस और हमारी रिसर्च के बेसिस पे मैं ये वीडियो बना रहा हूँ। अब देखिए, लोग पूछते हैं कि मैं हंगेरी जा रहा हूँ या Poland जा रहा हूँ, यहाँ से क्या मैं Germany मूव हो सकता हूँ या Portugal मूव हो सकता हूँ। देखिए, एक चीज़ आप समझ लीजिए, अगर आप Hungary, Portugal या चेक रिपब्लिक यहाँ डी वीज़ा पे आ रहे हैं, डी वीज़ा मतलब लॉन्ग टर्म वीज़ा पे, और आपको यहाँ का रेजिडेंस परमिट कार्ड मिलता है, तो आप देखिए आप with in Schengen zone travel कर सकते हैं। और मैं हमेशा ये बोलता हूँ, जब भी लोग पूछते हैं कि क्या मैं मूव हो सकता हूँ, मेरा हमेशा ये आंसर रहता है आप ट्रैवल कर सकते हैं। सपोज़ करिए आपके पास वर्क परमिट है हंगेरी का, या स्टडी वीज़ा है हंगेरी का, residence permit for the purpose of study है, या residence permit for the purpose of employment है, तो आप बेसिकली हंगेरी से बाहर 90 दिन तक रह सकते हैं, यानी ट्रैवल कर सकते हैं। आपके पास सपोज करिए हंगेरी का वर्क परमिट है, तो उसका मतलब ये नहीं है कि कहीं पे भी आप शेंगन जोन में वर्क कर सकते हैं, क्योंकि क्या है, ये जो आपको हंगेरी का या Poland का वीज़ा मिला है, ये नेशनल वीज़ा है और ये एक पर्पस के लिए मिला है। अ, मुझे ऐसे इंस्टेंसेस सामने आए हैं जहाँ पे लोगों को हंगेरी का वर्क परमिट मिला और वो काम करने के लिए ग्रीस चले गए या स्लोवाकिया चले गए, और ऐसे केसेस में हुआ क्या कि उनके एम्प्लॉयर ने जब वो काम पे नहीं गए कुछ दिनों तक, तो उनका जो रेजिडेंस परमिट था वो कैंसिल करवा दिया, और जब वो वापस हंगेरी आने की कोशिश कर रहे थे तो बॉर्डर कंट्रोल ने उनको पकड़ लिया और उनसे कहा गया कि उनको हफ्ते भर में यूरोपियन यूनियन को छोड़ना है। तो एक चीज़ समझ लीजिए, आप काम करने के लिए नहीं मूव कर सकते हैं एक शेंगन जोन कंट्री से दूसरी शेंगन जोन कंट्री में। आप सिर्फ ट्रैवल के लिए जा सकते हैं, बिजनेस मीटिंग्स के लिए जा सकते हैं, कॉन्फ्रेंस अटेंड करने के लिए जा सकते हैं, लेकिन अगर आप सोच रहे हैं कि आप अपना बेस मूव कर सकें, वो पॉसिबल नहीं है।
आपको बेसिकली पॉसिबल तभी हो पाएगा जब आप अपने रेजिडेंस परमिट को चेंज करें। फॉर एग्जांपल सपोज़ करिए आप इस समय हंगेरी में पढ़ रहे हैं और आपको Germany में जॉब मिल जाती है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, हंगेरी में जो जर्मन एम्बेसी है वहाँ जाना पड़ेगा, वहाँ जाके Germany के वीज़ा के लिए अप्लाई करना पड़ेगा। तो ये स्टैंडर्ड प्रोसेस है। या सपोज़ करिए आप हंगेरी में काम कर रहे हैं या Poland में काम कर रहे हैं और आपको जॉब स्वीडन में मिल जाती है, तो आपको स्वीडन की एम्बेसी में जाके वहाँ पे वो प्रोसेस करना पड़ेगा। कुछ केसेस में ये पॉसिबल है कि आप उस कंट्री में जाके अपने जो वीज़ा प्रोसेस है, इमिग्रेशन प्रोसेस को कर सकते हैं, लेकिन स्टैंडर्ड प्रोसेस यही रहता है। आप शेंगन जोन की जिस भी कंट्री में हो उस कंट्री से आप किसी और कंट्री में मूव होना चाहते हैं तो आपको उस जिस कंट्री में आप मूव होना चाहते हैं उस कंट्री की एम्बेसी में जाके वो प्रोसेस करना पड़ेगा। एक चीज़ समझ लीजिए कि मूव होना क्यों नहीं पॉसिबल है। अगर आप यूरोपियन यूनियन के नेशनल हैं तो आप मूव हो सकते हैं क्योंकि आपको कोई वर्क परमिट नहीं चाहिए, लेकिन आप इंडियन नेशनल हैं या पाकिस्तानी नेशनल हैं, नेपाली नेशनल हैं, तो आपके पास रेजिडेंस परमिट है, आपके पास नेशनैलिटी नहीं है, तो आप नहीं मूव हो सकते हैं। और ये मिसलीड मत होइए कि लोग कहते हैं कि जी वहाँ से वहाँ मूव हो जाना, आप ट्रैवल कर सकते हैं लेकिन मूव नहीं हो सकते हैं, क्योंकि मूव होने के लिए देखिए या तो आपको जिस कंट्री में आप मूव होते हैं वहाँ का वीज़ा लेना पड़ेगा। दूसरा ये है पॉसिबल अगर आपके अंदर पेशेंस है कि आप वेट करिए नेशनैलिटी की। अब सपोज़ करिए आप Portugal में हैं और आप Portugal से जाना चाहते हैं Germany काम करने के लिए, या तो आप Portugal में ही जर्मन एम्बेसी में जाइए और प्रोसेस को फॉलो करिए, या फिर आप वेट करिए पोर्तुगीज़ नेशनैलिटी मिलने का, उसके बाद आप Germany में जा सकते हैं, काम कर सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि जो भी आपके आइडियाज़ थे या मिसकंसेप्शंस थी कि आप एक शेंगन जोन कंट्री से दूसरी शेंगन जोन कंट्री में मूव हो सकते हैं, उनको मैंने आंसर किया है या एड्रेस किया है। तो मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मैं जाते हुए आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.